नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज आप लोग अध्ययन करेंगे प्रिज्म किसे कहते हैं। तो प्रिज्म जो होता है यह दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे पारदर्शी माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। यहाँ पर जैसे यह दोनों समतल पृष्ठ हैं, जैसे एसी और बीसी, यह दोनों समतल पृष्ठ हैं और इन दोनों के बीच बने कोण को प्रिज्म कोण या अपवर्तन कोण कहते हैं। जैसे परिभाषा अनुसार कि इन दोनों पृष्ठों के बीच के कोण को प्रिज्म कोण या अपवर्तन कोण कहते हैं। प्रिज्म सूर्य के श्वेत प्रकाश को, यानी जो सूर्य का प्रकाश है उसे सात रंगों में विभक्त कर देता है। यहाँ पर जैसे यह सूर्य का प्रकाश है और यह जब प्रिज्म पर पड़ रहा है तो इसे अपवर्तित करके इसे सात रंगों में बांट दे रहा है, जो यहाँ पर रंग दिए गए हैं।